दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Shree ganesh biotech share limited के बारे में। दोस्तों, ये एक ऐसी कंपनी है जो ट्रेडिंग का काम करती है। इसका जो मेन बिजनेस है वो ट्रेडिंग का काम करती है उसमें। और इसके मार्केट कैप की बात करते हैं तो 123 करोड़ का मार्केट कैप है। कंपनी अभी छोटी है, पेनी शेयर है। कंपनी के पास डेट नहीं है बिल्कुल भी, कंपनी के पास डेट नहीं है बिल्कुल भी, लेकिन कंपनी के पास प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो बहुत कम है, दो ढाई परसेंट की, पौने तीन परसेंट की पास पास इसकी होल्डिंग है। बाकी सारा जो माल है पब्लिक के पास पड़ा हुआ है। सो इसलिए रिस्क बहुत ज़्यादा है इस शेयर में। जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं, जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं, एक बार किसी भी शेयर को अच्छे से एनालिसिस जरूर कर लेना, उसके बाद ही बाय करना। बाकी मैं आपको बता दूं, इस कंपनी ने जब से आई है तब से अभी तक 22% का नेगेटिव रिटर्न दे रखा है, ठीक है। इसका बीच में जो हाई था 2018 में, इसका जो बीच में हाई था वो आप देख सकते हो तेईस चौबीस रुपये के आसपास इसका हाई था। उसके बाद इसमें कंसिस्टेंसी यहाँ पर आप देख सकते हो पचहत्तर परसेंट के लगभग, अस्सी परसेंट के लगभग इसमें गिरावट देखने को मिली थी, ठीक है। और उसके बाद कंपनी ने अपने आप को बोनस या स्प्लिट भी दिया था। तो यहाँ पर आप कंफर्म कर लिया करो, मैं इसमें ये नहीं देख, देख बता रहा हूँ आपको कि कंपनी ने बोनस ही दिया था या स्प्लिट ही दिया था। कंपनी जब बोनस या स्प्लिट देती है किसी शेयर में तो सेम कंडीशन देखने को मिलती है कि सम, कि, अ, कंपनी के शेयर में करेक्शन देखने को मिलता है और उसके बाद एडजस्टमेंट होता है, ठीक है। तो और मैं बता दूं आपको कि इस कंपनी के जो पी रेशियो है ना वो 48 है, वो कि जो कि बहुत ज़्यादा हाई है, क्योंकि कंपनी का बुक वैल्यू एक रुपये के आसपास है और करंट प्राइस चल रहा है इसका तीन रुपये। तो कंपनी बेसिक आर ओ सी भी इसका कम है और आर ओ ई भी कम है, तो कंपनी का जो प्राइस है ओवर वैल्यूड है। आपको मैं एक बार बता दूं, कंपनी का जो प्राइस है ओवर वैल्यूड है, किसके अकॉर्डिंग, जितना कंपनी कमा के दे रही है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। वैसे कंपनी तीन रुपये का है तो आपको ये मत सोचना कि तीन रुपये का शेयर बहुत सस्ता है। कुछ लोग ये सोच के फंस जाते हैं कि तीन रुपये का शेयर ही तो है। आप तीन रुपये का शेयर सोच करके आपने मान लीजिए दस हज़ार पाँच हज़ार शेयर खरीदे और कितने पैसा आपका इन्वेस्ट हो गया, लेकिन क्या आपके पाँच हज़ार, मान लीजिए आपने पाँच हज़ार रुपये लगाए, क्या कंपनी पाँच हज़ार रुपये कुछ कमा के दे रही है? नहीं कमा के दे रही है, तो वो वह इस, इसके अकॉर्डिंग बहुत महंगा हो जाता है। बाकी मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आप देख, देखोगे एक बार कंपनी का रिजल्ट जो आया था काफ़ी अच्छा आया था। कंपनी ने काफ़ी अच्छी खासी सेल्स ग्रोथ दिखाई है, नेट प्रॉफिट हुआ था उसमें, और कंपनी के पास जीरो डेट हो गया था, जीरो डेट बिल्कुल भी इस टाइम पे जीरो डेट है और 38 करोड़ का इसके पास कैश फ्लो भी पड़ा हुआ है। यहाँ पर आप देखोगे कुछ ही दिनों में कंपनी ने 20% का रिटर्न भी निकाल के दे दिया। तो ये कैसे हुआ है, कंपनी का अच्छा रिजल्ट आया है, उसकी वजह से इसमें अच्छी, अ, मतलब ये ये जो है रिटर्न निकाल के दे रखा है। बाकी मैं आपको बता दूं, कंपनी अगर तेर-, अ, तीन रुपये तेरह पंद्रह, पंद्रह पैसे के लेवल को अगर क्रॉस करती है, कंपनी अगर तीन रुपये पंद्रह पैसे के लेवल को अगर क्रॉस करती है तो इसके शेयर की प्राइस जो है जो आपको तीन रुपये सत्ताईस पैसे के आसपास जाते हुए नज़र आएगी। तीन रुपये सत्ताईस पैसे या तीस पैसे के आसपास आपको जाते हुए नज़र आएगी। लेकिन आपको लेवल कौन सा याद रखना है, अगर ये कंपनी जो है तीन रुपये यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, एक बार क्लियर कर देता हूँ उसको। तीन रुपये पंद्रह पैसे के लेवल को अगर क्रॉस करती है तो ये शेयर जो आपको तीन रुपये तीस पैसे के आसपास जाता हुआ नज़र आएगा, ठीक है। तो जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं वो एक बार अपने लेवल पर रिसर्च करके ही बाय करें, ठीक है, क्योंकि पैनी शेयर है, जब तक इसमें कोई बड़ी न्यूज़ या फिर कोई बड़े ऑपरेटर सक्रिय नहीं होंगे तब तक ये चलने वाला नहीं है, ऐसे ही ऊपर नीचे चलता रहेगा। सिक्स मंथ का चार्ट अगर हम देखते हैं तो अट्ठावन परसेंट की गिरावट हो गई है। तो जब तक ये शेयर जो है कोई न्यूज़ या ऑपरेटर सक्रिय नहीं होते तब तक इसमें कोई अच्छा खासा रिटर्न निकाल के देने की उम्मीद नहीं है, ठीक है। बाकी मैं आपको बता दूं पाँच दिन में कम, कम शेयर ने काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दे रखा है। यहाँ पर गिरावट हुई थी पाँच रुपये दो रुपये अट्ठावन पैसे से, यहाँ पर आप देख रहे हो चौवन पैसे का इसने मतलब चौवन पैसे बढ़ा और उसमें बीस इक्कीस परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दिया। तो इसी के बेस पे अगर ये शेयर जो है तीन रुपये पंद्रह पैसे के लेवल को क्रॉस करता है तो इस शेयर जो आपको तीन रुपये तीस रुपये के आसपास जाता हुआ नजर आएगा। तो शॉर्ट टर्म में आप मान लीजिए सौ दो सौ पाँच सौ रुपये लगा करके रिटर्न रिटर्न बना करके निकल सकते हो। आप लंबे समय के लिए होल्ड करने की मत सोचना, ठीक है दोस्तों। बाकी पैनी शेयर है, लंबे समय के लिए होल्ड करने की मत सोचना है इसको, ठीक है। किसी भी पैनी शेयर को बाय करो तो बाय कर लो, लेकिन जैसे ही उसमें रिटर्न मिलता है तो आप उसको बेच से बेच के निकल जाओ, ठीक है। पैनी शेयर केवल इसीलिए समझो आप भाई, अगर लंबे समय के लिए होल्ड करोगे तो आप किसी अच्छे शेयर में पैसा लगाओगे ना, जिसमें रिस्क कम हो और पैसा कभी डूबे ना, इनमें तो पैसा डूब भी सकता है। तो आपको क्या करना है, कभी भी इसमें पैसा लगाओ तो एक तो कम लगाओ और जब भी आपका रिटर्न मिल जाए तो प्रॉफिट बुक जरूर कर लो। सो वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, आपके पास नोटिफिकेशन तब भी आ जाएगा। So thanks for watching and subscribe now.